उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद के Indirapuram के ग्रैंड आईआरएस होटल में बाउंसरों की गुंडागर्दी के बाद समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव का तीखा बयान सामने आया है। बता दें, अखिलेश यादव ने मारपीट का वीडियो शेयर करते हुए बीजेपी सरकार पर हमला बोला है। साथ ही लिखा है कि प्रदेश में बीजेपी ने कानून व्यवस्था का अंतिम संस्कार कर दिया है। बता दें कि गाजियाबाद के होटल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें Indirapuram के ग्रैंड आईआरएस होटल में बाउंसर मारपीट करते हुए नजर आ रहे हैं। इन बाउंसरों पर पार्टी में शामिल लोगों के साथ मारपीट करने का आरोप है। साथ ही पिटाई के बाद दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। पिटाई के बाद महिलाएं और बच्चे भी घायल होने की बात सामने आ रही है। घटना के बाद महिलाओं की चीखें निकल गई। वहीं घटना के बाद होटल में कोहराम मच गया। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने होटल में मचे उत्पात के बाद वीडियो शेयर किया और बीजेपी सरकार पर हमला करते हुए लिखा कि सरकार में कानून व्यवस्था का अंतिम संस्कार हो गया है। Indirapuram के ग्रैंड आईआरएस होटल में बाउंसरों ने जमकर उत्पात मचाया और जमकर तोड़फोड़ की। हिंसा का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि बाउंसर किस तरह से गुंडागर्दी कर रहे हैं और होटल में रखे सामान के साथ तोड़फोड़ कर रहे हैं। वहीं बाउंसर वहां मौजूद लोगों को जमकर पीट रहे हैं, जिनमें महिलाएं भी शामिल हैं। वीडियो में चीख पुकार की आवाजें आ रही हैं, साथ ही महिलाएं और बच्चे भी पूरी तरह घायल हो गए हैं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।